नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे दिल्ली पुलिस में जो कांस्टेबल की वैकेंसी निकली है उनके बारे में। इसकी जो फार्म भरने की शुरुआत है वो एक दस दो हज़ार उन्नीस से होगी और जो फार्म भरने की अंतिम तिथि है वो तीस दस दो हज़ार उन्नीस है। अब हम बात करते हैं वैकेंसी की। इसमें मेल और फीमेल दोनों की पाँच सौ चौवन वैकेंसी हैं, जिसमें तीन सौ बहत्तर है वो मेल कैंडिडेट की हैं और एक सौ बयासी वैकेंसी हैं जो फीमेल कैंडिडेट के लिए हैं। इसके लिए जो एज है वो आपकी एक सात दो हज़ार उन्नीस से कैलकुलेट होगी और जो ई डब्ल्यू एस और जनरल you are category है उसके लिए उम्र 18 से 25 वर्ष है। ई डब्ल्यू एस में इसके लिए उम्र की छूट नहीं है। ओ बी सी के लिए 28 वर्ष है, एस सी और एस टी के लिए 30 वर्ष है। उसके बाद अगर बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यदि आप प्लस टू पास हैं तो आप इसके लिए अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद इन्होंने एक और चीज़ डाली है, वो है टाइपिंग। अगर आप इंग्लिश टाइपिंग है तो आपकी 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए और अगर आप हिंदी टाइपिंग करते हैं तो आपकी 25 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। उसके बाद बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की। इसके लिए अलग अलग से एज ग्रुप के हिसाब से इसमें समय रखा गया है। आपकी रेस है जो वो 1600 मीटर है। जो कैंडिडेट 30 वर्ष से कम आयु के हैं उन्हें 7 मिनट का समय दिया गया है। जो कैंडिडेट 30 से 40 वर्ष की आयु के बीच के हैं उन्हें 8 मिनट और जो 40 से ज़्यादा की उम्र के हैं उन्हें 9 मिनट। इसी प्रकार लॉन्ग जंप और हाई जंप भी अलग अलग हैं, वो भी उम्र के हिसाब से हैं। इसी प्रकार फीमेल कैंडिडेट है जो 30 से कम है उनके लिए 5 मिनट है, जो 30 और 40 की उम्र के बीच है उनके लिए 6 मिनट है और जो 40 से ज़्यादा उम्र के हैं उनके लिए 7 मिनट है। इसी प्रकार लॉन्ग जंप और हाई जंप फीमेल कैंडिडेट के लिए है। अगर हम बात करें मेल कैंडिडेट की हाइट तो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। पाँच सेंटीमीटर का इसमें आपको रिलैक्सेशन दिया गया है जो इसके लिए अप्लीकेबल है। अगर मेल कैंडिडेट में चेस्ट की बात करें तो आपकी चेस्ट अठहत्तर सेंटीमीटर से बयासी सेंटीमीटर होनी चाहिए और कम से कम चार सेंटीमीटर का आपका फुलाव होना चाहिए। इसमें भी आपको पाँच सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन दिया गया है जो इसके लिए अप्लीकेबल होंगे। अगर फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट के लिए हाइट जो है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखी गई है और इसमें भी आपको पाँच सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन दिया गया है जो रिलैक्सेशन इसके लिए क्वालिफाइड करेंगे। अगर आपके मेडिकल की बात करें तो इसका में आपका मेडिकल होगा। उसके बाद अगर हम बात करें अप्लीकेशन की तो अप्लीकेशन की जो फ़ीस है वो सौ रुपये रखी गई है और आप अप्लीकेशन फॉर्म जो है वो दिल्ली पुलिस की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाकर आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम आगे बात करें तो इसका जो प्रोसेस है, जो मेथड ऑफ रिक्वायरमेंट है, उसके बारे में बात करें तो इसमें आप सबसे पहले आपका जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा वो 100 मार्क्स का होगा। उसके बाद आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा जो सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा, जिसका आपको कोई अंक नहीं दिया जाएगा। उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट होगा कंप्यूटर पर जो 25 नंबर का होगा, और उसके बाद आपका जो कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट है ये भी कंप्यूटर पर होगा, वो भी सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर होगा। तो टोटल जो नंबर है वो 100 आपके जो कंप्यूटर एग्जामिनेशन के हैं और जो 25 हैं वो आपकी जो टाइपिंग है कंप्यूटर पर उसके हैं, यानी कि टोटल 125 नंबर का ये पूरा प्रोसेस होगा। सबसे पहले क्या होगा देखते हैं। सबसे पहले आपका जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन टेस्ट होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। इसमें क्या-क्या आएंगे वो यहाँ पे दिए हुए हैं। जैसे जनरल अवेयरनेस है, 20 क्वेश्चन आएंगे 20 नंबर के। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा 20 क्वेश्चन 20 नंबर के। जनरल इंटेलिजेंस होगी 25 क्वेश्चन 25 नंबर के। इंग्लिश लैंग्वेज होगी आपकी 25 नंबर की 25 ही क्वेश्चन होंगे और 10 नंबर के 10 क्वेश्चन आपके कंप्यूटर के। और इसके लिए जो आपको टाइम दिया जाएगा वो आपको 90 मिनट दिए जाएंगे। ये जो <clears throat> आपका जो रिटन टेस्ट होगा उसके सिलेबस दिया गया है कि जनरल अवेयरनेस के क्या टॉपिक हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्या टॉपिक हैं, ये अलग-अलग से यहाँ पे टॉपिक दिए गए हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो जो कैंडिडेट रिटन एग्जामिनेशन क्लियर करेंगे उसके बाद उनको आगे फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें आपको race, long jump, high jump, height, chest ये आपको क्वालिफाई करना है। इसके लिए आपको कोई नंबर नहीं दिया जाएगा। जो कैंडिडेट फिजिकल क्लियर करेगा यानी कि race, long jump, high jump, height, chest, उसके बाद उसका कंप्यूटर पर टाइपिंग टेस्ट होगा जिसमें आपको 25 नंबर दिए जाएंगे। जो कैंडिडेट कंप्यूटर पर टाइपिंग टेस्ट क्लियर करेगा उसके बाद उसको कंप्यूटर का एक और टेस्ट है फॉर्मेटिंग क्वालिफाइंग टेस्ट। ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर होगा। इसमें आपको तीन चीज़ें करनी है, एम एस वर्ड पे काम करना है, एम एस पावर पॉइंट पे काम करना है और एम एस एक्सेल पे काम करना है। तीनों के लिए आपको अलग-अलग से 10 मिनट दिए जाएंगे और जो ये पॉइंट दिए गए हैं इन पॉइंट में आपको काम करके दिखाना है कंप्यूटर पे। इसके लिए भी आपका कोई नंबर नहीं दिया जाएगा, ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क का मार्क्स का होगा। उसके बाद जो फाइनल रिजल्ट है वो आपका 125 नंबर, 100 नंबर जो आपका कंप्यूटर एग्ज़ाम है और जो 25 नंबर जो आपका टाइपिंग है उसके आधार पर आपका जो फाइनल सिलेक्शन होगा। जो कैंडिडेट फॉर्म भरना चाहते हैं वो एक तारीख दसवें महीने से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। आप दिल्ली पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना फॉर्म भर सकते हैं। आपने ये वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।